सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 28 जुलाई के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। देखिए हमारा पहला प्रश्न क्या है कि अभी कौन सा देश 2025 में महिला वनडे वर्ल्ड कप की मेजबानी करेगा? तो आंसर होगा भारत। पहली लाइन तो आपको यही याद रखनी है कि जो भारत है ये 2025 में होने वाले महिला वनडे वर्ल्ड कप की मेजबानी करेगा। आपको बता दूं वैसे इससे पहले भी यानी कि 2013 में भी भारत ने महिला विश्व कप की मेजबानी की थी, जिसमें ऑस्ट्रेलिया जीता था वेस्ट इंडीज़ को हरा करके। इसके अलावा याद रखना महिलाओं का जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है 2024 वाला, ये होगा बांग्लादेश में और 2026 वाला होगा इंग्लैंड में। और आपको शायद याद भी हो कि इस साल जो कॉमनवेल्थ गेम्स आपके होंगे कहाँ पे, बर्मिंघम यूके में, उसमें पहली बार महिला क्रिकेट को शामिल किया गया है, जिसमें भारतीय महिला क्रिकेट टीम की कप्तान किसे बनाया गया है? तो आंसर होगा हरमनप्रीत कौर को। अच्छा, अब आप लोग मुझे बताइए कि अभी 2022 में जो आईसीसी वुमेन्स वर्ल्ड कप हुआ था न्यूजीलैंड में, उसको किसने जीता था? ऑस्ट्रेलिया ने इंग्लैंड को हरा करके। और याद रखना पहली बार अंडर 19 वुमेन्स वर्ल्ड कप 2023 में होगा, ये कहाँ पे? कहाँ पे? साउथ अफ्रीका में होगा। अगर आपसे पूछा जाए कि 2024 में आईसीसी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप कहाँ पे होगा, तो अमेरिका और वेस्ट इंडीज़ में होगा। 2023 वाला तो आप जानते ही हो जो मेंस वर्ल्ड कप होगा ये भारत में होगा। और साथ में याद रखना कि 2023 में जो street child cricket world cup है ये भारत में होगा। और एक और प्रश्न हम लोगों ने पढ़ा था कि 2022 के एशिया कप ये कहाँ पे होंगे। पहले तो ये श्रीलंका में होने थे, लेकिन फिर इसका वेन्यू चेंज कर दिया, अब ये यूनाइटेड अरब अमीरात में होंगे। बाकी आप जानते ही हो फिडे चेस ओलंपियाड 2022 वाले चौवालीसवां एडिशन है ये, पहली बार भारत में होगा। भारत में भी कहाँ पे? चेन्नई में होगा, जिसका शुभंकर क्या है? थम्बी है। और फीफा वर्ल्ड कप 2022 वाले आप जानते ही हो कतर दोहा में होंगे। और 2026 वाले कहाँ पे होंगे? तीन देशों में होंगे, अमेरिका, कनाडा और मैक्सिको में। और 2026 वाले कॉमनवेल्थ गेम्स ये ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया में होंगे। 2022 वाले हमने देख ही लिए बर्मिंघम यूके में। उसके अलावा हम लोगों ने अभी पढ़ा था वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप, जो कि इसका 18वां एडिशन था, ये कहाँ पे हुआ? अमेरिका में हुआ। अब दो प्रश्न और याद रखो यहाँ से कि 2025 वाले और 2023 वाले कहाँ पे होंगे। 2025 वाले ये वहीं पे होंगे जहाँ पे अभी क्वाड की चौथी बैठक हुई थी, यानी कि टोक्यो जापान में। और 2023 वाले होंगे बुडापेस्ट में। तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमने रिवाइज किए, इनको याद रखना। बढ़ते आगे। चलो बताओ अभी किस राज्य सरकार ने फैमिली डॉक्टर प्रोजेक्ट लागू करने का निर्णय लिया? तो आंसर होगा आंध्र प्रदेश। तो अभी आंध्र प्रदेश सरकार ने फैमिली डॉक्टर प्रोजेक्ट शुरू करने की घोषणा की है। कब से? 15 अगस्त 2022 से।
और आंध्र प्रदेश में भी कहाँ से? विशाखापत्तनम से। जिसका उद्देश्य क्या है? ग्रामीण आबादी के बीच में स्वास्थ्य सेवाओं में सुधार लाना। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं नेशनल डॉक्टर डे कब मनाया जाता है तो आंसर क्या करोगे? 1 जुलाई। और फैमिली से भी दो डे याद आएंगे आपको, इंटरनेशनल फैमिली डे 15 मई को और international day of family remittance ये होता है 16 जून को। और अभी किस राज्य सरकार ने हर परिवार को फैमिली कार्ड जारी करने की घोषणा की है? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश। अच्छा, मुझे बताओ अभी one nation one ration card योजना को लागू करने वाला आखिरी राज्य कौन सा बना था? तो आंसर होगा असम। और अभी किस राज्य ने 13 नए जिलों के निर्माण की मंजूरी दी? तो आंसर होगा आंध्र प्रदेश में। पहले 13 थे, अब 13 हो गए, टोटल 26 हो गए हैं यहाँ पे। और आंध्र प्रदेश का क्लासिकल डांस कौन सा है? कुचिपुड़ी है। टोटल क्लासिकल डांस 8 हैं, तो आंध्र प्रदेश का कुचिपुड़ी है। और अभी वनों में सबसे ज़्यादा वृद्धि ये भी आंध्र प्रदेश में ही देखी गई थी। और भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य आप जानते ही हो आंध्र प्रदेश है। तो ये सारे पॉइंट्स ध्यान रखना आप, बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए अभी किस देश ने 2024 के बाद अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को छोड़ने का फैसला किया? तो आंसर होगा रशिया ने। तो रशिया ने 2024 के बाद इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को छोड़ने का फैसला किया है। आपको बता दूं ये इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन ये किसी एक देश की नहीं है, बल्कि 5 स्पेस एजेंसीज हैं जिनका इस पर अधिकार है। कौन कौन सी? नासा, अमेरिका की नासा, रशिया के रॉसकॉस्मोस, जापान की जाक्सा, यूरोप की यूरोपियन स्पेस एजेंसी और कनाडा की कनाडा स्पेस एजेंसी। और अभी आपको याद भी होगा चाइना भी अपना स्पेस स्टेशन बना रहा है, जिसके लिए अभी कुछ दिन पहले ही इसने अपना दूसरा अंतरिक्ष मॉड्यूल लॉन्च किया था, याद है आपको? और नासा ने क्या कहा था कि वो इस स्पेस स्टेशन को, जो इनका इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है, वो इसे रिटायर्ड कर देगा, डीकमीशन कर देगा। कब तक? 2031, 2031 तक। बाकी बात रशिया की है तो ये रहा मैप में रशिया, कैपिटल इसकी मॉस्को हो गई, करेंसी रूबल है, प्रेसिडेंट हैं व्लादिमीर पुतिन। रशिया की संसद को क्या कहते हैं? ड्यूमा कहते हैं। अभी आपको याद होगा रशिया ने एक इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल जिसका नाम है आर एस ट्वेंटी एट सरमत, इसका सफल परीक्षण किया था, जिसके रेंज कितनी है? 18,000 किलोमीटर है। और नाटो इसे साटन 2 कहता है। और रशिया ने अभी जब यूक्रेन और इनके बीच में युद्ध हुआ था तो दुनिया का सबसे बड़ा विमान था रश-, यूक्रेन के पास में, जिसको कहते हैं एंटोनोव 225, या उसे ही मारिया भी कहा जाता है, उसको नष्ट कर दिया रशिया ने। अभी 2021 का डेविस कप ये रशिया ने ही जीता था क्रोएशिया को हरा करके। अच्छा करके अच्छा पहले तो ये बताओ डेविस कप का संबंध किससे है? तो याद रखना टेनिस से है। और रशिया के स्पेस स्टेशन रॉसकॉस्मोस ने इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में नौका नाम से अपनी सबसे बड़ी अंतरिक्ष प्रयोगशाला भी लॉन्च की थी।
और आपको याद होगा रशिया ने अपना पहला परमाणु संचालित आइस ब्रेकर लॉन्च किया था, जिसका नाम क्या है? सिबिर है, S I B I R, Sibir. और आपको याद होगा भी रशिया ने पहली बार परमाणु पनडुब्बी से हाइपरसोनिक मिसाइल जिरकॉन का सफल परीक्षण भी किया था। ध्यान रखना, बढ़ते आगे। चलो बताओ, अभी 27 जुलाई 2022 को सीआरपीएफ ने कौन सा स्थापना दिवस मनाया? तो आंसर होगा एट्टी थर्ड नंबर का। तो अभी 27 जुलाई 2022 को सीआरपीएफ ने अपना एट्टी थर्ड नंबर का स्थापना दिवस मनाया है। आपको बता दूं, सीआरपीएफ ये 27 जुलाई 1939 को क्राउन रिप्रेजेंटेटिव पुलिस के रूप में अस्तित्व में आया था। फिर 28 दिसंबर 1949 को इसका नाम बदलकर सीआरपीएफ कर दिया गया था। ये गृह मंत्रालय के अंतर्गत काम करता है। और सीआरपीएफ के डायरेक्टर जनरल वर्तमान में कौन है? कुलदीप सिंह है। अच्छा मुझे बताओ, अभी एनसीसी के नए डायरेक्टर जनरल कौन बने थे? गुरबीर पाल सिंह बने थे। अभी आपने पढ़ा था सशस्त्र सीमा बल एसएसबी, इसके डायरेक्टर जनरल कौन बने थे? एस एल थाउसेन। और असम राइफल्स के, असम राइफल्स के कौन है? प्रदीप चंद्रन नायर हैं। असम राइफल्स इसका हेडक्वार्टर शिलोंग में है, जिसे पूर्वोत्तर का प्रहरी भी कहा जा, जाता है। एनडीआरएफ के कौन बने? अतुल करवाल बने। सीआईएसएफ के शीलवर्धन सिंह बने। अभी आईटीबीपी के कौन बने? संजय अरोड़ा। और बीएसएफ के पंकज कुमार सिंह हैं। और भारतीय तटरक्षक बल, इसके भी चौबीसवें प्रमुख कौन बने? तो आंसर होगा वीरेंद्र सिंह पठानिया। और अभी नेशनल सिक्योरिटी गार्ड के बने थे कौन? एम ए गणपत। तो ये सारे इंपॉर्टेंट नाम है, याद रखना, बढ़ते आगे। अच्छा बताओ, जुलाई 2022 में आईसीसी की सदस्यता कितने देशों को मिली है? तो आंसर होगा तीन देशों को। तो अभी तीन नए देश आईसीसी के सदस्य देश बन गए हैं। कौन कौन से हैं वो तीन देश? उज्बेकिस्तान, कंबोडिया और आइवरी कोस्ट। तो अब आईसीसी में सदस्य देशों की संख्या 108 हो गई है। देखो, उज्बेकिस्तान की कैपिटल ताशकंद है, कंबोडिया की कैपिटल फ्नोमपेन है और आइवरी कोस्ट की है योमसोक्रो। देखो, आईसीसी यानी कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, जिसकी स्थापना होती है 1909 में, हेडक्वार्टर दुबई यूएई में है। इसके सीईओ जॉफ एलार्डिस है और इसके अभी नए चेयरमैन कौन बने थे? ग्रेग बार्कले। आपको याद है ICC women's cricketer of the year किसे चुना गया था? स्मृति मंधाना को। रचेल हे हो फ्लिंट अवार्ड भी मिला था। और ICC men's cricketer of the year का अवार्ड मिला था पाकिस्तान के शाहीन अफरीदी को, जिन्हें सर गारफील्ड सोबर्स ट्रॉफी भी मिली थी। और ये अवार्ड पाने वाले ये पाकिस्तान के पहले खिलाड़ी हैं। तो ये सब याद रखना, बढ़ते आगे।
अच्छा बताओ 2022 के राष्ट्रमंडल खेलों में टीम इंडिया के उत्साह को बढ़ाने के लिए भारतीय खेल प्राधिकरण स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने कौन सा अभियान शुरू किया? Create for India. तो अभी स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने 2022 के कॉमनवेल्थ गेम्स में टीम इंडिया के उत्साह को बढ़ाने के लिए याद रखना क्रिएट फॉर इंडिया अभियान को शुरू किया। कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 ये अभी 28 जुलाई को शुरू होंगे, जो कि 8 अगस्त तक चलेंगे। कहाँ पे? बर्मिंघम यूके में। और इसमें 215 सदस्यीय भारतीय एथलीट दल भाग ले रहा है। और इस कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 का आदर्श वाक्य क्या है? Games for everyone. बाकी आप जानते ही हो, अगले जो होंगे 2026 में वो ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया में होंगे। वैसे स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के डायरेक्टर जनरल कौन है? संदीप प्रधान है। नाम ध्यान रखना, बढ़ते आगे। अच्छा बताइए, अभी हाल ही में किसने भारतीय सेना को एक स्वदेशी रूप से विकसित quick reaction fighting vehicle medium दिया? तो आंसर होगा टाटा एडवांस सिस्टम्स लिमिटेड। तो एरोस्पेस और रक्षा के लिए टाटा ग्रुप की एक ब्रांच है टाटा एडवांस्ड सिस्टम्स लिमिटेड, और अभी इसने भारतीय सेना को एक स्वदेशी रूप से विकसित बख्तरबंद वाहन दिए हैं जिनका नाम है quick reaction fighting vehicle medium. तो ये अन्य बख्तरबंद गाड़ियों से ज़्यादा तेज चलती है। इसमें असॉल्ट राइफल की गोलियां हो गई, बम हो गए, बारूदी सुरंगें हो गई, उनका असर नहीं होता। तो ये जो बख्तरबंद वाहन है ये देश के रक्षकों की यानी कि हमारे सैनिकों की सभी मौसम में और हर इलाकों की स्थितियों में लड़ने की क्षमता को बढ़ाएगा और चलते समय सुरक्षा भी प्रदान करेगा। तो इन वाहनों का नाम याद रखना, quick reaction fighting vehicle medium किसने बना के दिया? टाटा एडवांस्ड सिस्टम्स लिमिटेड ने। वैसे हमारे आर्मी चीफ आप जानते ही हो कौन है, मनोज पांडे हैं। और आर्मी डे कब मनाया जाता है? 15 जनवरी को मनाया जाता है, ध्यान रखना। ये बढ़ते आगे। अच्छा बताओ, अभी हाल ही में बीसीसीआई का नया स्पॉन्सर ये कौन बना है? तो आंसर होगा मास्टर कार्ड। तो भारतीय क्रिकेट टीम की घरेलू स्पर्धाओं की टाइटल स्पॉन्सर फिनटेक कंपनी जो पेटीएम है, अब ये हट गई है, अपने समय के पहले हट गई है। तो इसके हटने के बाद अब मास्टर कार्ड इसका नया स्पॉन्सर बन गया है। तो अब टीम इंडिया भारत में जो भी घरेलू या इंटरनेशनल जो भी सीरीज खेलेगी उसकी स्पॉन्सरशिप पर मास्टर कार्ड का ऐड होगा। देखो बीसीसीआई के अध्यक्ष आप जानते हो सौरव गांगुली है और जय शाह इसके सचिव हैं। मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। आप तो ये बताओ, अभी जो आईपीएल हुए थे 2022 में उसका टाइटल स्पॉन्सर कौन था? तो आंसर होगा टाटा। और इस बार के आईपीएल ये किसने जीते? तो ये जीता है गुजरात टाइटंस ने, नई टीम थी, इसने हराया है राजस्थान रॉयल्स को। और एक और पॉइंट बताओ, अभी फीफा वर्ल्ड कप जो होंगे कतर दोहा में 2022 में, इसका ऑफिशियल स्पॉन्सर कौन है? चलो ये प्रश्न आप ही के लिए रहेगा, होमवर्क प्रश्न है आपका, बताओ कौन है। हम बढ़ते हैं आगे।
चलो बताओ, संस्कृति और पर्यटन मंत्री के द्वारा भारतीय विरासत संस्थान ये कहाँ पर स्थापित किया जाएगा? तो आंसर होगा नोएडा में। तो हमारे संस्कृति व पर्यटन मंत्री हैं जी किशन रेड्डी, जिन्होंने बताया कि भारतीय विरासत संस्थान ये नोएडा के गौतम बुद्ध नगर में स्थापित किया जाएगा और इस भारतीय विरासत संस्थान को डीम्ड यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया जाएगा। और इसका काम क्या होगा कि जो हेरिटेज है, जो विरासतें हैं, उसका किस प्रकार से संरक्षण किया जाए ताकि टूरिज्म को बढ़ावा मिल सके। आपको याद होगा हमारे संस्कृति मंत्री कौन है? ये जी किशन रेड्डी हैं। और अभी संस्कृति मंत्रालय ने किसी भी स्थान से 12 ज्योतिर्लिंगों को और चार धाम के दर्शन कर सके पब्लिक, उसके लिए एक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया था। किस नाम से? टेम्पल 360 डिग्री के नाम से। वैसे विश्व विरासत दिवस बताओ कब मनाते हैं? 18 अप्रैल को। और यूनेस्को में भारत के कितने विरासत स्थल हैं? 40 हैं। और चालीसवां कौन सा है? धोलावीरा है गुजरात का, जो कि एक हड़प्पा स्थल है। चलो चलो बताओ भारत की नवीनतम अमूर्त धरोहर कौन सी है? दुर्गा पूजा है, फोर्टीन्थ नंबर की है, पश्चिम बंगाल की है ये। और भारतीय वायुसेना का विरासत केंद्र हेरिटेज सेंटर ये कहाँ पे बनेगा? तो चंडीगढ़ में बनेगा। अच्छा मुझे बताओ अभी भारत का पहला ओपन रॉक म्यूजियम कहाँ पे खुला था? तो आंसर होगा हैदराबाद में। अगर आपसे पूछा जाए कि भारत का पहला मैरीटाइम म्यूजियम समुद्री संग्रहालय कहाँ पे खुलेगा? गुजरात के लोथल में। और भारत का पहला डिजिटल फूड म्यूजियम कहाँ पे खुलेगा? तमिलनाडु के तंजावुर में। आप जानते हो प्रधानमंत्री जी ने अभी कहाँ पे प्रधानमंत्री संग्रहालय का उद्घाटन किया था? नई दिल्ली आंसर होगा। और हमारी जो वित्त मंत्री फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन, इन्होंने कहाँ पर राष्ट्रीय सीमा शुल्क और जीएसटी संग्रहालय का उद्घाटन किया था? तो आंसर होगा गोवा के पणजी में। तो ये सब याद रखना, आप पढ़ते आगे। अच्छा बताओ अभी हाल ही में विश्व मैंग्रोव दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 26 जुलाई को। तो वर्ल्ड मैंग्रोव डे ये हर साल 26 जुलाई को मनाया जाता है। इस दिन को मनाने का उद्देश्य क्या है? मैंग्रोव पारिस्थितिकी तंत्र के बारे में जागरूकता बढ़ाना और उसके स्थायी प्रबंधन और संरक्षण को बढ़ावा देना। चलो एक बार फिर से हम रिवाइज करते हैं जुलाई के सभी इंपॉर्टेंट डेज को। अगर आपको याद है तो साथ साथ बोलना, साथ साथ बोलोगे तो आपको चीज़ें याद रहेगी लंबे समय तक। एक जुलाई को तीन डे मनाए थे, national doctor day, GST day और अभी चार्टर्ड अकाउंट डे मनाया था। दो जुलाई को भी तीन डे मनाए गए। अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस ये जुलाई के पहले शनिवार को मनाया जाता है, तो इस बार हमने दो जुलाई को मनाया। एक वर्ल्ड यूएफओ डे मनाया और एक विश्व खेल पत्रकार दिवस, वर्ल्ड स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट डे मनाया। तीन जुलाई को international plastic bag free day मनाया। छः जुलाई को वर्ल्ड जूनोसिस डे मनाया। सात जुलाई को पहली बार किस्वाहिली भाषा दिवस मनाया था।
10 जुलाई को राष्ट्रीय मछली किसान दिवस, नेशनल फिश फार्मर्स डे मनाया। 11 जुलाई को वर्ल्ड पॉपुलेशन डे मनाया था। 12 जुलाई को विश्व मलाला दिवस मनाया और 12 जुलाई को ही विश्व पेपर बैग डे मनाया था। 15 जुलाई को विश्व युवा कौशल दिवस, वर्ल्ड यूथ स्किल डे मनाया। 17 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस मनाया था। 18 जुलाई को नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस, 20 जुलाई को वर्ल्ड चेस डे और 22 जुलाई को वर्ल्ड ब्रेन डे मनाया था। तो बात करेंगे कल के वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की।
तो कल के वीडियो में आपसे पूछा था कि वोडाफोन आइडिया के नए सीईओ कौन बन गए, तो आंसर होगा अक्षय मुंदड़ा। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया और गाइज इन सभी का क्विज बना करके अपलोड कर दिया आपकी crack exam एप्लीकेशन पे, वहीं पे इनका पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा। सेशन अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करके शेयर ज़रूर करना। और आज वीडियो अपलोड होने में देर हो गया, घर पे मेहमान आए हुए हैं इस कारण से। तो अब ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न। Thank you.